स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel focus point के अंदर। जैसा कि कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं एक डिटेल वीडियो लेकर आऊँगा डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, जो DIPSAR में और dpsru में काउंसलिंग हो रही है उसमें क्या-क्या documents लगेंगे उनके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा।
तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे। तो जो पहला डॉक्यूमेंट है वो है आपका मार्क मार्कशीट टेन प्लस टू की। तो ये आपको जो है स्कैन करके अपलोड करनी होगी साइट पे, जो भी कॉलेज लिंक देगा उस पर। दूसरा जो डॉक्यूमेंट है वो है डेट ऑफ बर्थ certificate. तो डेट ऑफ बर्थ certificate आपको ऑनलाइन सबमिट करनी होगी। अगर आपके पास डेट ऑफ बर्थ certificate नहीं है, किसी के पास नहीं है, तो वो जो है टेंथ की जो मार्कशीट होती है या certificate जो होता है वो भी अपलोड कर सकता है उसकी जगह। तो तीसरा है आपका provisional certificate. Provisional certificate twelfth pass out करने के बाद आपको एक मार्कशीट मिलती है और एक certificate मिलता है। तो जिसके पास अगर certificate है तो वो certificate स्कैन करके रखे, और जिसके पास certificate नहीं है तो वो स्कूल में जाके अपना प्रोविजनल certificate जो है वो बनवा सकता है, वो बनवा ले और उसको स्कैन करके पीडीएफ फॉर्मेट में बनाकर रखे, जो अपलोड करने के काम आएगा। तो चौथा जो है वो है आपका proof of gap year. Gap year में आपका आपने जो भी किया है उसका आपको प्रूफ जो है वो दिखाना पड़ेगा। तो चलिए मैं बता देता हूँ आपके पास क्या-क्या जो है वो documents हो सकते हैं इसके रिलेटेड। कोचिंग अगर आपने कहीं पर ली है तो उसका आईडी कार्ड होगा आपके पास, या फिर फीस स्लिप आपने जो भरी होगी तो वो हो सकता है। अगर आपने कहीं एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है उस गैप ईयर के अंदर तो उसकी एप्लीकेशन हो सकती है, एडमिट कार्ड हो सकता है। अगर आपने किसी और कॉलेज में एडमिशन ले रखा था या कोई और अदर कोर्स कर रहे थे तो उस कॉलेज का आईडी कार्ड होगा आपके पास, तो वो आईडी कार्ड भी जो है आप गैप ईयर के प्रूफ में डाल सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ की जो है वो इम्प्रूवमेंट दी है, मतलब इम्प्रूवमेंट मार्कशीट इम्प्रूवमेंट दिया है ट्वेल्थ का, तो उसकी अगर मार्कशीट है आपके पास तो वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। और इन सब के अलावा अगर आपके पास इनमें से कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं है तो आप एक एफिडेविट जो है वो जाके बनवा लें, एफिडेविट बनवा लें गैप ईयर के लिए। वो एफिडेविट जो होगा वो आप स्कैन करके जो है वो अपलोड कर दें उस जगह पर, जो भी आपको लिंक या जो भी साइट में साइट से आपको लिंक मिलेगा उस जगह आपको अपलोड कर दें। तो जो पांचवा डॉक्यूमेंट है वो आपका करेक्टर certificate है, इसे आप अपने स्कूल में से जाकर बनवा लेना, और जिसने गैप किया है वो अपने एरिया के जो एमएलए है उनसे बनवा सकता है और स्टैंप लगवा के उसके स्कैन करके अपलोड करना है। तो जो छठा डॉक्यूमेंट है वो है आपका मेडिकल certificate फ्रॉम एमबीबीएस। तो ये जो है आपको एमबीबीएस से बनवाना है। मैं इसको बता देता हूँ आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। गूगल पर जाकर आपको लिखना है DPSRU prospectus 2020।
तो जो भी प्रोस्पेक्टस आएगा, पहला लिंक जो आएगा DIPSRU का, वो आपको खोलना है। ये प्रोस्पेक्टस है DPSRU का, आप चाहें तो इसे पढ़ भी सकते हैं, आधे से ज़्यादा डिटेल आपको इसमें मिल जाएगी। इसके पेज नंबर पे जाना है आपको thirty three, thirty three page number पे जो है इसमें मेडिकल certificate दिया गया है, तो इसको आपको प्रिंट निकलवाना है। इसका प्रिंट निकलवाने के बाद इसको फिल करना है। फिल करने के बाद आपको इसे एम बी बी एस इसमें मोहर स्टैंप लगवानी है और उसके बाद आपको फिर इसे स्कैन करना है। स्कैन करने के बाद जब भी, भी आपकी, अ, डॉक्यूमेंट अपलोड की डेट आएगी तो उस दिन आपको अपलोड करना है ये। इसके अलावा जो है सातवें नंबर पे आपको दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ मांगे इन्होंने, तो दो पासपोर्ट साइज़ आप रिसेंटली वाले जो हैं वो खिंचवा के रखें और अटेस्टेड नहीं होने चाहिए वो फ़ोटोग्राफ और कलर्ड होने चाहिए और इनको भी स्कैन करके आप रखें, तो ये भी शायद आपको उस वक्त अपलोड करने पड़ेंगे। इसके अलावा आपको एक्नॉलेजमेंट स्लिप जो है आपके पास वो स्कैन करके अपलोड करनी है। और अगर हम बात करें कास्ट certificate की, तो इसके लिए बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो मैं बता दूं आपको, ओबीसी का जो नॉन क्रीमी लेयर certificate बनता है वो आपका रिन्यूड लगेगा। इसमें डेट लगी है एक जनवरी 2020, यानी कि, अ, 2020 का जो रिन्यूड certificate होगा वही लगेगा। इसके अलावा आपके पास कोई और certificate ई डब्ल्यू एस का या डिफेंस कैटेगरी का जो certificate है वो भी आप स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं, जहां पर उसका कॉलम होगा। लास्ट डॉक्यूमेंट जो है वो है आधार कार्ड, तो आधार कार्ड को स्कैन करके रखें आप। और incomecertificate जो है वो आपसे नहीं मांगा जाएगा और मांगते हैं तो आप ओबीसी रिन्यू उसकी जगह लगा सकते हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो अपलोड करने हैं आपको।
अगर फिर भी किसी बच्चे का admission नहीं होता है तो वो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दे कि उसका admission जो है उसकी रैंक ज़्यादा है और admission भी नहीं हो सकता है, तो वो मेरे को बता दे कि मैं आगे वीडियो बनाऊं फार्मेसी कॉलेज को लेकर कि कौन-कौन से अदर फार्मेसी कॉलेज हैं जो admission दे रहे हैं इस वक्त और जहां पर admission चालू हैं, तो वो मैं मेरे को आपको कमेंट करके बता दीजिए। इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया और इस चैनल को SCRIBE कर दें और साथ ही साथ लाइक करें और शेयर कर देना वीडियो को। Thank you so much देखने के लिए इस वीडियो को, धन्यवाद।